हम जब भी किसी से मिलते हैं तो प्रथम द्रष्टिया व्यक्ति का नाम या उसके विजिटिंग कार्ट को प्राप्त कर उनके नाम से व्यक्ति का परिचे जानने का प्रयास करते हैं और जदी हमें ये पता चले कि किस एलफाबेट से उस व्यक्ति का नाम प्रारम्ब हो रहा है और उस एलफाबेट से ये जदी जान पाएं कि व्यक्ति का नेचर कैसा है तो हमारे लिए आगे उस व्यक्ति से बात करना या उनसे बिजनस करना या आगे की कोई भी शम्मंद में हमें सुविदा होती है आज बात करेंगे वैसे वैतियों की जिनके नाम का प्रथम अल्फबेट S है ये लोग कैसे होते हैं इनका व्यवहार कैसा होता है इनका सुभाव कैसा होता है इनमें क्या-क्या कमिया पाई जाती है इन सब विशों पर आज इस वीडियो में चर्चा करेंगे S नाम वाले वैक्ति नौलेजिबल होते हैं लोगों से मिलना जुलना ऐसे वैक्तियों को पसंद होता है S अल्फबेट के जातक वैक्ति बहुत रिलीजियस होते हैं ऐसे वैक्ति बहुत परिश्रमी, महनती या लिबूरियस भी होते हैं ये अच्छा गाइड करते हैं ये बहुत लॉयल होते हैं और अपने कार में या पार्टनर के प्रती इनकी लॉयल्टी होती है ये जातक दूसरों को सुखी करने या देखने के लिए खुद को भी कष्ट देने से हिचकिचाते नहीं सेक्रिफाइसिंग नेचर के होते हैं बहुत ड्रैमेटिक होते हैं ऐस नाम वाले व्यक्तियों के लाइफ में सड़न चेंज आता है चेंज ओफ लाइफ हो सकता है चेंज ओफ माइंड हो सकता है Change of personality हो सकती है किसी भी परिस्तिती का बहुत दिलेरी से सामना करते है एक इन में आदत होती है कि अपनी बातों को उपर रखने की आदत इन में पाई जाती है काफी जिद्धी सभाव के भी होते है प्रेम से आपका सब काम कर देंगे पर अकड कर कोई इन से बात कर चेश्टा करे कि इनका काम करवाले ऐसे व्यक्तियों की काम बात ही नहीं सुनते सारीरिक और मानसी के लुप से ससक्त होते हैं उड़जा से परिप्रोन रहते हैं आलश्य इन से कोसों दूर रहता है जिद्धी और जुनूनी होते हैं और जो एक बार ठान लें वो करके छोड़ते हैं किसी बंधन में बंद कर रहना ऐसे जातकों को पसंद नहीं आता है जिनका नाम ऐसे प्रारम होता है वे अपने अलग अंदाज में जीना पसंद करते हैं इनकी कमिया, खामिया जो इनमें होती है ये दिल के बुरे नहीं होते पर तेज सभाव इनको परिशान करता है अपने चारो और एक रहश्मई वातावरन औरा बना कर रखते हैं शक्की मिजाज और सभी को अपने हिसाब से चलाना जीवन में इनके परिशानी क्रियेट करता है ऐस नाम वाले जातकों के लिए लक्की कलर है ग्रीन, येलो इनके लिए लक्की नंबर है एक, दो, पांच और शाथ रभीवार और गुरुवार इनके लिए शुब माना गया है फिर एक नए अलफाबेट के साथ नई बात को लेकर हम फिर हाजीर होंगे हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक करें थेंक्यू